हेलो गाइज मेरे चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है अब हम एंडिये के question number 12 को solve करने जा रहे हैं जो इस तरीके से लिखा हो गया है कि if c20 yen plus 2 is equal to c20 yen minus 2 then what is the value of n आपको बताना काफी easy question अगर आप ध्यान से इसको देखो तो यह पहली बाद बसके समझ नहीं पाते हैं इसका यह कैसे रिप्रेजन करता है इसको बोलते हैं 20 c n plus 2 is equal to 20 c n minus 2 अच्छा तो आप उसको पता होना चाहिए कि एक formula होता है कि अगर ऐसे system बराबर हो ऐसे आपके पास कोई दिया वो math ने expression कैसा कि n c x is equal to n c y इसमें दो चीज़ी हो सकती है या तो x is equal to y हो सकता है और क्या हो सकता है x plus y is equal to n हो सकता है तो जहां तक हमें देख रहा है कि x is equal to y तो कभी हो नहीं सकता है एक है n plus 2 एक है n minus 2 हमें कहां चाना पड़ेगा इनके x plus y से यहां पर x की वालू कितनी है n plus 2 y की वालू कितनी है n minus 2 is equal to कितना हो गया 20 तो 2 से 2 खतम हो जाएगा n कितना हो जाएगा 10 इस question का option number कौन से सही होगा b thank you guys कितनी है